नमस्कार दोस्तों। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुपर सॉफ्ट और फ्लफी बर्गर वन है हमारा। यही मैं आपको बनाना आज सिखा रही हूँ और इसको बनाने के लिए हमें किसी भी ओवन की या मोल्ड की ज़रूरत नहीं है। इसे हम कढ़ाई में कटोरियों के बीच में बनाएँगे। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बर्गर बन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कटोरी में डाल देंगे एक चम्मच चीनी का और एक चम्मच इसमें ईस्ट का डालेंगे। वन फोर्थ चम्मच और डाल लेते हैं, मतलब सवा चम्मच मैंने ईस्ट का डाला है। अब हल्का गुनगुना पानी इसमें ऐड करेंगे और 10-15 मिनट के लिए इसे हम ढक्कन लगाकर रेस्ट पर रख देंगे, जिससे कि हमारा जो ईस्ट है वो एक्टिव हो जाएगा। तो चलिए अब हम आटे को देख लेते हैं। आटा बनाने के लिए मैंने यहाँ वन एंड हाफ कटोरी ली है मैदे की। इसे हम छान लेंगे। एक चम्मच डाल देंगे नमक का और तीन बड़े चम्मच डालेंगे Milk powder के। कोई भी Milk powder आप ले सकते हो। Milk powder डालने से हमारा जो बर्गर बन है बहुत ही टेस्टी बनता है। अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद ये देखिए हमारा जो ईस्ट है वो एक्टिव हो चुका है, इसमें बबल्स आ चुके हैं। तो पहले हम इसी से आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम हल्का सा गुनगुना पानी इसमें डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गुनगुना पानी होना चाहिए। चाहे आप गर्मियों में ही बना रहे हो, पानी आप हल्का गुनगुना ही लीजिएगा। और जो हमारा आटा है वो हम बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे, सॉफ्ट आटा इसके लिए हम तैयार करेंगे। तो ये देखिए अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि लूज़ आटा ही हमने बनाया है, ढीला ही आटा है। देखिए अब इसे हम सेल्फ पे रखेंगे और हाथों में थोड़ा-थोड़ा तेल लगाकर या मेल्टेड बटर लगाकर इसे पाँच छः मिनट के लिए इस तरह से स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से गूंदेंगे। देखिए इस तरह से। और जब आपको लगे कि आपका जो आटा है हाथों से चिपक रहा है या सेल्फ पे चिपक रहा है तो आप तेल के हाथ लगा लीजिएगा। मैं यहाँ बटर यूज कर रही हूँ क्योंकि बटर से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, लेकिन तेल से भी अच्छा बनता है। अगर आपके पास बटर नहीं है फिर आप तेल लगा लीजिएगा। और तीन चम्मच यहाँ बटर के लगे हैं या तेल के लगे हैं आटा गूंदते हुए। तो देखिए अब हमारी जो सेल्फ है एकदम साफ हो गई है, हाथों में भी आटा नहीं चिपक रहा है। आटा जो है वो जालीदार बनना चाहिए। देखिए जाली बन रही है हमारे आटे में, बहुत ही बढ़िया आटा तैयार हुआ है और सेल्फ पे भी ये नहीं चिपक रहा है। अब आटे को हम इस तरह से गोल गोल करेंगे और इसे रख देंगे एक बाउल के अंदर, ग्रीस कर लेंगे बाउल को और ऊपर से आप हल्का सा हाथ आटे पर भी तेल का लगा लीजिए।
और अब हम इसे रैप कर देंगे। देखिए यहाँ मेरे पास क्लीन रैपर है। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह की प्लास्टिक शीट नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कोई भी मोटा कपड़ा इसके ऊपर रख दीजिएगा या प्लेट से ढककर रख लीजिएगा। अब दो घंटे के लिए इसे हम रेस्ट पे रख देंगे, जिससे कि आटा जो है वो अच्छे से फ्लफ़ी हो जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप सर्दियों में बना रहे हैं फिर किसी गर्म जगह पे आटे को रखिएगा। और ये देखिए, बर्गर बन बनाने के लिए मैंने यहाँ टिफ़िन के बॉक्स लिए हैं। आप चाहे तो कटोरी भी ले सकते हो, जो घर में कटोरी होती है ना उसमें भी आप बना सकते हो, लेकिन जो कटोरी है वो हल्की सी पतली होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटी ना हो। और इसे ग्रीस करेंगे बटर के साथ। बटर जो हो मेल्टेड नहीं होना चाहिए, सूखा सूखा बटर ही आप लगाइएगा। देख सकते हो आप कटोरियों को। अब मैदे से इसे डस्टिंग करेंगे और चारों साइड से अच्छे से डस्टिंग करनी है, ऐसा नहीं कि नीचे नीचे ही लगाना है। तो आटे को गूंदे हुए दो घंटे हो चुके हैं और जैसा कि आप देख रहे हो साइज़ में ये डबल हो गया है। अब इसे हम पंच मारेंगे और इसकी हवा निकालेंगे। हल्का सा हाथों में आप मैदा लगा लीजिए, जिससे कि हाथ गंदे नहीं होंगे ज़्यादा। और फिर अब हम क्या करेंगे कि इस आटे को हल्का सा सूखा मैदा लगाकर, देखिए सेल्फ पे मैंने सूखा मैदा स्प्रिंकल किया था पहले ही, और इसे एक दो मिनट के लिए आप मसल लीजिएगा। अब चार भागों में हम आटे को डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि चार बंस इसके बनेंगे। एक बराबर साइज़ के आप डो लीजिएगा और थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि आटे को देखिए इस तरह से रैप करना है। जो हम गोला बनाएंगे उसे इसी तरह से आप रैप कीजिएगा। ये ज़रूरी स्टेप है, इसको आप सेम फॉलो कीजिएगा। ये देखिए, जिस तरह हम आम रोटी बनाते हैं उस तरह से नहीं करना है फ्रेंड्स। चाहे तो आप एक बार वीडियो को फिर से बैक करके देख लीजिएगा, लेकिन बनाना इसी तरह से है इसको, तभी हमारा बन अच्छा बनेगा। तो चलिए इसे रख देते हैं कटोरी के अंदर और इसी तरह से आप सारे बंस को बना लीजिएगा। और ट्राई कीजिए कि हमारे जो गोले हैं वो एक साइज़ के हों, एक बराबर साइज़ के, क्योंकि बंस अच्छे लगेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने सारे बंस को बना लिया है और एकदम सेंटर के अंदर इन्हें रखना है। अब इन्हें हम कपड़े से तब तक ढकेंगे जब तक कि साइज़ में डबल ना हो जाए। टाइमिंग यहाँ आधा घंटा या उससे ऊपर नीचे लग सकता है, बस आप देख लीजिएगा कि ये साइज़ में बड़े हो गए हों। अब हम मोटे तले की कढ़ाई लेंगे और उसे छोटे वाले बर्नर पर रख देंगे। स्टैंड भी हमने रख दिया है, ऊपर से जाली रख देंगे और ढक्कन लगाकर इसे हम पाँच मिनट हाई फ्लेम पे और पाँच मिनट लो फ्लेम पर गर्म करेंगे।
और जाली जो है वो अपने हिसाब से आप ले सकते हो, जैसी भी घर में जाली हो। छोटे वाले बर्नर पर ही हम इसे बेक करेंगे, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो चलिए अब हम देख लेते हैं बंस को। तो देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी ये फूल चुके हैं, काफ़ी फ्लफ़ी हो चुके हैं। आप चाहे तो वीडियो को बैक करके कंपैरिजन कर सकते हो कि पहले किस तरह के थे ये। बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अब इसे हम मिल्क वॉश करेंगे। दूध में मैंने चीनी डाल ली है, जिससे कि इनमें बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। तो अच्छे से आप इसे इस तरह से दूध को लगाइएगा चारों साइड से। इसमें कंजूसी भी नहीं करनी है और बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाना है। और ऊपर से हम लगाएंगे सफ़ेद तिल, क्योंकि मार्केट के जैसे बना रहे हैं ना हम, तो सेम बनने चाहिए। और देखने में भी मज़ा आता है, टेस्ट भी बढ़िया आता है, तिल हमारी सेहत के लिए भी अच्छे हैं। तो चलिए कढ़ाई को देख लेते हैं, दस मिनट हो चुके हैं। अब कढ़ाई हमारी गर्म है। अब हम क्या करेंगे कि इस तरह से एक एक करके कटोरियों को आप रख दीजिए कढ़ाई के अंदर। और लो फ्लेम पर इसे हम 35-40 मिनट के लिए बेक करेंगे। पहले पाँच मिनट आप थोड़ी मीडियम फ्लेम रख लीजिएगा और फिर लो फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे। जब भी आप कुछ बेक करें तो उसके लिए आप छोटा बर्नर ही यूज़ कीजिएगा, बड़े बर्नर पर नहीं करना है। और देखिए इस तरह से ये हवा इसमें से नहीं निकलनी चाहिए, बराबर आप ढक्कन लगाइएगा। आराम से इन्हें आप 30-40 मिनट के लिए बेक होने दीजिएगा। 30 मिनट के बाद देखिए चेक करते हैं और लो फ्लेम पर पका रहे हैं हम इसे। तो ये देखिए अभी ये बिल्कुल भी नहीं हुए हैं। फटाफट से ढक्कन लगा देंगे, ज़्यादा देर ढक्कन नहीं खोलना है। अब क्योंकि हमने ढक्कन खोला है तो थोड़ी सी फ्लेम आप बढ़ा दीजिए, जिससे कि जो टेम्परेचर है वो बराबर हो जाए। और फिर लो फ्लेम पर आराम से इन्हें बेक होने दीजिए। टाइम जो है वो थोड़ा कम ज़्यादा लग सकता है, क्योंकि ये बर्तन पे भी डिपेंड करता है कि बर्तन किस तरह का है। मेरे यहाँ पूरे 40 मिनट लगे हैं और देखिए चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया बंस हमारे बने हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इन्हें कढ़ाई में से नहीं निकालेंगे, गैस को बंद कर देंगे और पाँच मिनट इन्हें हम ढक्कन लगाकर गैस के ऊपर इसी तरह से रहने देंगे। बंद गैस है और पाँच मिनट हो चुके हैं। तो चलिए अब फटाफट से चेक कर लेते हैं। अब वाह, इनका कलर जो है और भी बढ़िया आया है। तो आराम से इन्हें आप निकाल लीजिएगा, क्योंकि बहुत गर्म है कटोरी हमारी। अब ऊपर से हम लगा देंगे मेल्ट किया हुआ बटर। बटर लगाने से इनका जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया होगा और कलर भी चेंज हो जाएगा, एकदम शाइन आएगी इनमें। और फ्रेंड्स हो सके तो आप आटा गूंथते टाइम बटर ही यूज़ कीजिएगा। तो चलिए अब बटर लगाने के बाद इन्हें आप पाँच मिनट के लिए ढक कर रख दीजिएगा। और पाँच मिनट के बाद देखिए कितनी शाइन आई है ना इनमें। और निकाल लेते हैं इनको अब कटोरी में से। और फ्रेंड्स बहुत ही इजीली ये निकल जाते हैं, देखिए आप।
ये देखिए, कोई भी ना चाकू लगाना ना कुछ भी नहीं। देखिए, कटोरी को उल्टा किया और हमारे जो बंस हैं वो बहुत ही बढ़िया बने हैं, बराबर बेक हुए हैं। देख सकते हो आप, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। देखिए, प्रेस कर कर दिखा रही हूँ। हमारे जो बंस हैं वो कहीं से भी जले नहीं हैं, एकदम बढ़िया बेक हुए हैं। तो देखा फ्रेंड्स, कितना आसान है बंस बनाना। आप में से बहुत से व्यूअर्स ने मेरे से रिक्वेस्ट की थी कि बर्गर बनाना सिखाएँ, तो फ्रेंड्स बंस हमने बना लिए हैं और बर्गर हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। उसके लिए आप फटाफट से अपने जो बेल वाला आइकन है उसको ज़रूर दबाइए सब्सक्राइब करने के बाद, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को नहीं दबाएंगे तो फिर आपके पास नोटिफिकेशन जो है वो नहीं पहुंचेगी। तो फटाफट से इसको लाइक कर दीजिए। लाइक तो आपने कर ही दिया होगा क्योंकि इतनी बढ़िया रेसिपी जो दी है आपको, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और अगर आपने mere channel ko abhi tk Subscribe nahi kiya है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाइए। तो जल्दी ही मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।